हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज मैं आपके लिए जामुन की जानकारी लेकर आई हूँ। यह खाने में तो बहुत स्वादिष्ट होता ही है, साथ ही इसमें कई औषधीय गुण भी होते हैं। तो हम इसकी जानकारी के लिए आगे बढ़ने से पहले एक बार आपको याद दिला दें, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। तो आइए हम इसके बारे में बात करते हैं। जामुन में कई औषधीय गुण होते हैं। इसमें आयरन, विटामिन और फाइबर पाया जाता है। इसकी प्रकृति अम्लीय और कसैली होती है, लेकिन इसका स्वाद खाने में मीठा भी होता है। जामुन में ग्लूकोज़ और फ्रक्टोज पाया जाता है और जामुन में कई खनिजों की मात्रा भी बहुत अधिक होती है। इसके बीज में भी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और कैल्शियम अधिक मात्रा में पाया जाता है। जामुन पाचन शक्ति बढ़ाता है और जामुन खाने से पेट संबंधित विकार कम होते हैं। जामुन मधुमेह के उपचार के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद माना जाता है। जामुन की गुठलियों को सुखाकर पीसकर उनका सेवन करने से शुगर का स्तर सामान्य रहता है। साथ ही जामुन में कैंसर रोधी गुण भी पाए जाते हैं। कीमोथेरेपी और रेडिएशन थेरेपी के बाद जामुन खाना चाहिए, इससे बहुत फ़ायदा होता है। जामुन खाने से पथरी में भी फ़ायदा होता है। जामुन की गुठली के चूर्ण को दही के साथ मिलाकर खाने से पथरी में फ़ायदा होता है और यह लीवर के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। साथ ही कब्ज और पेट के रोगों में भी जामुन बहुत ही फ़ायदेमंद है। जामुन मुंह के छाले होने पर जामुन के रस का प्रयोग करने से लाभ मिलता है और मुहासे होने पर भी जामुन की गुठलियों को सुखाकर पीस लें और इस पाउडर में रात को सोते समय गाय का दूध मिलाकर चेहरे पर लगाइए। इस लेप को सुबह ठंडे पानी से धो लें। इस तरह से आपको चेहरे के मुहासे पर काफ़ी फ़र्क दिखेगा। जामुन में विटामिन ए, विटामिन सी और विटामिन बी भरपूर मात्रा में होते हैं, इसलिए इस तरह की विटामिनों की कमी, कमियों को भी यह पूरा करता है। जामुन स्मरण शक्ति को भी बढ़ाता है और साथ ही यह पीलिया की बीमारी में भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। जामुन का उपयोग आप सफ़ेद दाग पर लगाने से आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। सफ़ेद दाग त्वचा पर जो हो जाते हैं, आप उस पर इसको लगाने से वह धीरे धीरे कम हो जाते हैं। साथ ही जामुन के रस के सेवन से बाल लंबे समय तक काले रहते हैं। जामुन दांतों के लिए भी हर प्रकार की दवा है। दांतों का हिलना, दांतों में दर्द, मसूड़े फूलना, दांतों से खून आना आदि सभी परेशानियाँ जामुन से दूर हो जाती हैं। साथ ही ये गले में दर्द और आवाज़ बैठने जैसी परेशानियों को भी दूर कर सकता है। जामुन हृदय रोगों में भी लाभदायक है। इसका सेवन करने से बहुत ही फ़ायदे होते हैं। जामुन में वात गुण होते हैं, इसलिए इसे खाली पेट नहीं खाना चाहिए और साथ ही गर्भावस्था के दौरान भी जामुन नहीं खाना चाहिए। जामुन को व्रत उपवास के समय इसका उपयोग न करें और उल्टी या जी मच घबराने जैसी स्थिति है तो भी जामुन न खाएँ। साथ ही शरीर में कहीं सूजन आई हुई है तो भी इसे न खाएँ और ऑपरेशन से पहले और बाद में कुछ समय तक जामुन का इस्तेमाल न करें खाने में। और साथ ही साथ जामुन को अधिक मात्रा में भी नहीं खाना चाहिए और जामुन हमेशा पूरे पके हुए खाएँ, कच्चे या अध पके भी ना खाएँ, इससे भी आपके शरीर को नुकसान हो सकता है। और साथ ही साथ यह भी ध्यान रखना चाहिए कि जामुन खाने से दो घंटे पहले और दो घंटे बाद तक दूध कभी नहीं पीना चाहिए। तो इस तरह से जामुन को आप खाना खाने के बाद खा सकते हैं और इसको उचित मात्रा में खाने से आपके शरीर को बहुत ही फ़ायदे होंगे। तो इस तरह से आप Jamun Khane ke fayde उठा सकते हैं, लेकिन आप जामुन खाने से पहले जो कुछ बातें मैंने बताई है उसका ध्यान ज़रूर रखें कि इसे कब खाएं और कब न खाएं और किस चीज़ के साथ न खाएं। इस बात का ध्यान हमें वैसे भी रखना चाहिए, जो भी हम चीज़ें खाते हैं उसका ध्यान हमेशा रखना चाहिए कि हम किस चीज़ को किस चीज़ के साथ खा रहे हैं, किसका नुकसान हमारे शरीर को होगा। तो इस तरह से आप जानकारियों को लेने के लिए आप मेरे वीडियो को देख सकते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड इसकी जानकारी यहीं पूरी होती है और आशा करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ लाइक, शेयर और subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।